Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, आरपीएससी स्कूल व्याख्याता परीक्षा के लिए राजनीति विज्ञान का क्रैश कोर्स स्टार्ट किया गया था, जिसमें दोस्तों अपनी छः क्लास है वो कंप्लीट हो चुकी है। आज दोस्तों इसमें सातवें नंबर की क्लास है। अपना टॉपिक चल रहा था राष्ट्रपति, और राष्ट्रपति में अपने दो भाग है वो कंप्लीट कर लिए थे। आज दोस्तों अपन राष्ट्रपति की शक्तियां एवं कार्यों के बारे में अध्ययन करेंगे, ठीक है। दोस्तों अगर आपने पिछली अगर छह क्लासें अगर नहीं देखी हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा 1st Grade राजनीति विज्ञान क्रैश कोर्स के नाम से, ठीक है। तो आप वहाँ जाके सारी की सारी क्लासें हैं वो देख सकते हैं। और अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखो इसमें राष्ट्रपति की शक्तियां एवं कार्य क्या है। तो राष्ट्रपति की शक्तियां एवं कार्य देखो, एक तो है इसमें कार्यकारी शक्ति, एक है विधायी शक्ति, एक है वित्तीय शक्ति, फिर न्यायिक शक्ति, फिर कूटनीतिक शक्ति, फिर सैन्य शक्ति और फिर आपातकालीन शक्ति, ठीक है। तो दोस्तों ये सात प्रकार की शक्तियां है राष्ट्रपति के पास में और ये कार्य भी है, ठीक है। तो देखो सात में से सबसे पहले पहले कौन सी है, तो देखो इसमें कार्यकारी शक्ति की मैं बात कर रहा हूँ, तो एग्जीक्यूटिव कार्यकारी शक्ति सबसे पहले अपन इसमें पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखो कार्यकारी शक्ति क्या है, तो कार्यकारी शक्ति में देखो राष्ट्रपति कार्यपालिका का सर्वोच्च अधिकारी होता है। राष्ट्रपति है वो कार्यपालिका का सर्वोच्च अधिकारी होता है, अतः शासन संबंधी सभी कार्य औपचारिक रूप से राष्ट्रपति की ओर से किए जाते हैं। यानी कि शासन से संबंधित जितने भी औपचारिक कार्य हैं वो दोस्तों राष्ट्रपति के द्वारा ही किए जाते हैं, ठीक है। देखो राष्ट्रपति के नाम पर किए जाने वाले, राष्ट्रपति के नाम पर किए जाने वाले कार्य किस प्रकार प्रमाणित रहेंगे, ठीक है। राष्ट्रपति पर, राष्ट्रपति के द्वारा किए गए कार्य किस प्रकार प्रमाणित रहेंगे, इसके लिए नियम राष्ट्रपति बना सकता है। नियम है वो राष्ट्रपति इसके लिए बना सकता है, ठीक है। केंद्र सरकार का प्रमुख होने के कारण राष्ट्रपति का यह अधिकार व दायित्व है कि वह केंद्र सरकार के संचालन संबंधी तथा विभिन्न मंत्रियों में दायित्वों के बंटवारे संबंधी नियम बना सकता है, ठीक है। ये भी इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है, याद रखना है, ठीक है। अब देखो वह प्रधानमंत्री तथा अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है तथा वे सभी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत कार्य करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों देखो परीक्षा में 1st Grade में ये प्रश्न पूछा गया था कि प्रधानमंत्री नियुक्त, प्रधानमंत्री होता है। ऑप्शन में था नियुक्त, मनोनीत, निर्वाचित, एक और था ऑप्शन, ठीक है। तो दोस्तों प्रधानमंत्री है वो नियुक्त होता है, कौन नियुक्त करता है? तो राष्ट्रपति नियुक्त करता है प्रधानमंत्री को, ठीक है। देखो, अनेक महत्वपूर्ण पदाधिकारियों की नियुक्ति राष्ट्रपति स्वयं करता है, जैसे कैग, सीवीसी यानी कि केंद्रीय सतर्कता आयोग, यूपीएससी चेयरमैन, ठीक है, इन सभी की जो नियुक्ति है वो दोस्तों राष्ट्रपति करता है, राष्ट्रपति का ये कार्यकारी शक्ति है, ठीक है। देखो, वह केंद्र सरकार के कार्य संबंधी अथवा सरकार द्वारा कानून संबंधी प्रस्तावों की सूचना प्रधानमंत्री से मांग सकता है। यानी कि वो कुछ भी अगर जानकारी चाहिए दोस्तों शासन संबंधी, ठीक है, या सरकार कानून संबंधी, तो दोस्तों प्रधानमंत्री से वो प्रस्तावों की सूचना है वो मांग सकता है। देखो नेक्स्ट, यदि किसी संदर्भ में किसी मंत्री ने कोई निर्णय ले लिया हो, यदि किसी संदर्भ में किसी मंत्री ने कोई निर्णय ले लिया हो किंतु मंत्री परिषद ने उस पर विचार न किया हुआ न किया हो तो राष्ट्रपति प्रधानमंत्री से कह सकता है कि ऐसे प्रस्ताव को मंत्री परिषद में विचार के लिए प्रस्तुत करवाएं, ठीक है। तो जैसे कि आ, मैं बात करूं कि कोई मंत्री है, उसने आ, उन उनकी संख्या बल है वो लोकसभा में और राज्यसभा में ज़्यादा है, बहुमत से ज़्यादा है, तो वो अगर कोई प्रस्ताव लेके आते हैं और उनको चर्चा कराने की ज़रूरत है नहीं क्योंकि उनके पास संख्या बल अधिक है, तो वो ऑन the spot क्या करते हैं कि हाँ बिल लेके आ गए और पास हो गया। तो दोस्तों राष्ट्रपति अगर चाहे तो वो प्रधानमंत्री को कह के और उस बिल पर विचार के लिए प्रस्तुत करवा सकता है, अगर राष्ट्रपति चाहे तो, ठीक है। भलाई संख्या हो आपके पास या नहीं हो, राष्ट्रपति अगर चाहे तो उस बिल पर चर्चा करवा सकता है, क्योंकि जब तक राष्ट्रपति उस पर साइन नहीं करेगा तब तक कुछ नहीं होगा। अंतिम रूप से साइन है वो राष्ट्रपति के होते हैं। देखो, एससी एसटी एवं ओबीसी की दशा जानने के लिए आयोग की स्थापना करता है कौन? राष्ट्रपति, ठीक है। केंद्र राज्य संबंधी, केंद्र राज्य संबंधी एवं विभिन्न राज्यों के मध्य परस्पर संबंधों को प्रोत्साहन देने के लिए एक अंतर्राज्यीय परिषद का भी गठन करता है या स्थापना करता है कौन? तो राष्ट्रपति, ठीक है। आगे देखो, नियुक्त प्रशासकों के माध्यम से स्वयं चलाता है, ठीक है, नियुक्त प्रशासकों के माध्यम से स्वयं चलाता है। ये भी आपको इसमें देखो कैसे, तो राष्ट्रपति के नाम से सारे काम होते हैं, यानी कि सारे काम है वो राष्ट्रपति के नाम से होता है, लेकिन उनके बारे में राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री सलाह देता है, क्योंकि प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद का नेता होता है या प्रमुख होता है। अर्थात यह निर्णय मंत्रिपरिषद का होता है जिस पर प्रधानमंत्री की मध्यस्थता से राष्ट्रपति के सिग्नेचर होते हैं, ठीक है। तो सीधी सी बात यह है कि अगर मैं बोलूं कि राष्ट्रपति है वो उसके पास नाम मात्र की शक्ति होती है और प्रधानमंत्री के पास में वास्तविक शक्ति होती है, ठीक है। तो प्रधान राष्ट्रपति के नाम से ही प्रधानमंत्री सारे कार्य करता है, ठीक है, और अंतिम रूप से जो साइन होते हैं वो राष्ट्रपति के ही होते हैं, ठीक है। ये भी आपको इसमें याद रखना है। दूसरे नंबर की शक्ति आती है अपनी इसमें विधायी शक्ति। तो विधायी शक्ति के बारे में देखो, राष्ट्रपति विधायिका का भी एक अभिन्न अंग है। राष्ट्रपति विधायिका का भी एक अभिन्न अंग है। उसे विधायिका के संदर्भ में निम्न शक्तियां प्राप्त है। उसे विधायिका के संदर्भ में निम्न शक्तियां प्राप्त है। यह संसद को आहूत, यानी कि संसद को बुलाना या आहूत कर सकता है, ठीक है, अथवा सत्र को समाप्त भी कर सकता है तथा लोकसभा को भंग भी कर सकता है प्रधानमंत्री की सलाह पर। तो देखो, राष्ट्रपति है वो विधायी शक्तियों के अनुसार संसद को, संसद की बैठक बुला सकता है, दोनों सदनों की एक साथ, ठीक है, और सत्रावसान भी कर सकता है और लोकसभा को भंग भी कर सकता है प्रधानमंत्री की सलाह पर। विधायी शक्ति है किसके पास में ये? तो ये राष्ट्रपति के पास में शक्ति है। यह संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को भी बुला सकता है आर्टिकल 108 के अनुसार। याद रखना ये आर्टिकल है, ये इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल 108। कई बार परीक्षा में प्रश्न पूछा जा चुका है कि आर्टिकल 108 में क्या है, या फिर ऐसे प्रश्न पूछा गया है कि राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक के कौन से आर्टिकल के तहत बुलवाता है, तो 108 है के तहत बुला सकता है दोस्तों राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, ठीक है। तीसरे नंबर की देखो, वह प्रत्येक आम चुनाव के बाद प्रथम सत्र में संसद को संबोधित कर सकता है। वह प्रत्येक आम चुनाव के बाद प्रथम सत्र में संसद को संबोधित कर सकता है तथा प्रत्येक वर्ष में तथा प्रत्येक वर्ष के प्रथम सत्र को संबोधित भी कर सकता है, ठीक है। चौथा देखो इसमें, लोकसभा के अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में तथा राज्यसभा के सभापति एवं उपसभापति की अनुपस्थिति में संबंधित सदन के किसी भी सदस्य को अध्यक्षता के लिए कह सकता है। ठीक है, लोकसभा के अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में तथा राज्यसभा के सभापति एवं उपसभापति की अनुपस्थिति में संबंधित सदन के किसी भी सदस्य को अध्यक्षता के लिए कह सकता है। ठीक है, और देखो, राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों को किसी विधेयक के संदर्भ में अथवा अन्य कारणों से भी संदेश भेज सकता है। राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों को किसी विधेयक के संदर्भ में अथवा अन्य कारणों से भी संदेश भेज सकता है। आगे देखो, साहित्य, विज्ञान, कला एवं समाज सेवा में विशेष ज्ञान एवं व्यवहारिक अनुभव रखने वाले बारह व्यक्तियों को राज्यसभा में मनोनीत कर सकता है। यानी कि साहित्य, विज्ञान, कला एवं समाज सेवा में विशेष ज्ञान एवं व्यवहारिक अनुभव रखने वाले बारह व्यक्तियों को राज्यसभा में मनोनीत कर सकता है। ठीक है, और ओंगल भारतीय समुदाय से दो व्यक्तियों को लोकसभा में मनोनीत कर सकता है। कौन? राष्ट्रपति। ठीक है, टोटल चौदह सदस्य मनोनीत करता है राष्ट्रपति। ठीक है, चुनाव आयोग की सलाह से संसद सदस्यों की निहरता पर निर्णय करता है, यानी कि योग्यता पर निर्णय करता है। कौन? राष्ट्रपति। दल बदल कानून के अंतर्गत लोकसभा अध्यक्ष निर्णय करता है। ठीक है, अब देखो आर्टिकल 123 क्या है, थोड़ा बता देता हूं आर्टिकल 123 के बारे में। अध्यादेश जारी करने की शक्ति। ठीक है, राष्ट्रपति के पास अध्यादेश जारी करने की जो शक्ति है वो देखो, जब संसद के किसी एक सदन का सत्र नहीं चल रहा हो तथा कानून बनाना आवश्यक हो तो राष्ट्रपति अध्यादेश लागू कर सकता है। यह संसद के कानून के समकक्ष है। यह राष्ट्रपति की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विधायी शक्ति है। तो दोस्तों यह राष्ट्रपति की सबसे महत्वपूर्ण विधायी शक्ति है कि अध्यादेश जारी करने की शक्ति, यानी कि अगर कोई सदन नहीं चल रहा है, जैसे कि राज्यसभा नहीं चल रहा है और राष्ट्रपति को कानून बनाना आवश्यक है, तो दोस्तों अध्यादेश जारी करके वो बैठक बुला सकता है और कानून बना सकता है। ठीक है, अध्यादेश लागू करने की परिस्थितियां का निर्णय स्वयं राष्ट्रपति करता है। ठीक है, और उसका निर्णय है वो राष्ट्रपति करता है, किसी का कोई कुछ नहीं, विचार विमर्श कोई ज़रूरी नहीं है, वो अगर चाहे तो। न्यायालय इस इस पर इस आधार पर विचार कर सकता है कि इसमें राष्ट्रपति का असद्भाव या नियत खराब तो नहीं है। न्यायालय सिर्फ इतना देख सकता है कि हाँ राष्ट्रपति की नीयत सही है कि नहीं है, ठीक है, अगर सही है तो उसको कोई कुछ नहीं बोलेगा। यह संसद के सत्र के शुरू होने के बाद छः सप्ताह तक लागू रहता है। यदि संसद चाहे तो छः सप्ताह से पूर्व भी इसे समाप्त कर सकती है। अर्थात अध्यादेश अधिकतम छः माह छः सप्ताह तक लागू रह सकते हैं, ठीक है, छः माह छः सप्ताह तक लागू रह सकता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है इसमें। देखो, लोकसभा के नियमानुसार जब अध्यादेश को कानून बनाने वाला विधेयक प्रस्तुत हो तो साथ में उन कारणों को भी प्रस्तुत करना आवश्यक होता है जिनके कारण अध्यादेश लाना पड़ा था, ठीक है, वो भी बताना पड़ता है कि राष्ट्रपति ने अध्यादेश क्यों जारी किया है, ठीक है। संविधान में संशोधन अध्यादेश के माध्यम से नहीं किया जा सकता क्योंकि संविधान संशोधन के लिए संसद का दो बटा तीन बहुमत अनिवार्य है, जबकि राष्ट्रपति साधारण बहुमत प्राप्त नेता है, ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। तो दोस्तों ये हो गई आज की अपनी क्लास। अपन ने आज दो शक्तियों के बारे में पढ़ा था, एक तो कार्यकारी शक्ति और एक विधायी शक्ति। कल अपन दोस्तों आगे पढ़ेंगे वित्तीय शक्ति के बारे में, ठीक है, वित्तीय शक्ति पढ़ेंगे, न्यायिक शक्ति, ठीक है, और इसके साथ में ही दोस्तों देखेंगे कूटनीति शक्ति और आपातकालीन शक्ति। तो दोस्तों कल अपन है वो राष्ट्रपति की शक्तियां हैं वो कंप्लीट कर लेंगे। और बने रहिए दोस्तों Aaradhya RAS Academy के साथ में, रोजाना क्लास देखते रहिए। और पिछले क्लास अगर आपने नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।